नमस्कार दोस्तों, मैं हूं समीर। स्वागत करता हूं आप सभी को samir for you channel की एक और नए वीडियो में। आप सभी को ये वाली वीडियो एंड तक देखने का रिक्वेस्ट कर रहा हूं। इस वीडियो को आप देख रहे हो, इसका मतलब है कि आप kabz की समस्या से गुजर रहे हो, लेकिन आप टेंशन मत लो, बस वीडियो को देखते रहो। सवेरे सवेरे ठीक से पेट साफ नहीं हुआ तो पूरा दिन बेकार जाता है, कोई भी काम करने का दिल नहीं लगता है, हर समय बेचैनी सा महसूस होता है, कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, गुस्सा आता है और भी बहुत कुछ होता है। आपको अगर kabz की समस्या है तो कुछ चीज़ों का सेवन आपको बंद करना पड़ेगा, जैसे कि मांस हो गया, कच्चा केला हो गया, अमरूद, सोयाबीन और ऐसा बहुत सा खाना है जिसको खाने से kabz की समस्या में थोड़ा आराम मिलता है, जैसे कि सेब या सेब का सिरका, साग। और दोस्तों सुबह सुबह हल्का गर्म पानी में नींबू का रस निचोड़ कर पीने से भी kabz की समस्या दूर हो जाता है। और एक बात दोस्तों, दिन भर में थोड़ा थोड़ा आप पानी पीते रहिए, इससे kabz की समस्या में आराम मिलेगा। और एक बात दोस्तों, kabz की समस्या को दूर करने के लिए सुबह सुबह एक्सरसाइज बहुत ही जरूरी होता है। तो आप kabz की समस्या को दूर करने के लिए हर रोज हल्का एक्सरसाइज कर सकते हो। अगर आप kabz की समस्या से गुजर रहे हैं तो इस वीडियो में बताया गया मेरा एक ही नुस्खा आपको ठीक कर देगा, चाहे कितना भी पुराना kabz की समस्या हो। अगर आपने मेरा ये एक नुस्खा एक महीना तक इस्तेमाल करते हो तो मैं दावे के साथ कहता हूँ कि जितना भी पुराना kabz की समस्या हो खत्म हो जाएगा। दोस्तों, kabz की समस्या को दूर करने के लिए आपको दोपहर में और रात में खाना खाने से पहले एक कच्चा टमाटर चबा चबा कर खाना है, फिर खाने को खाना है। ऐसा अगर आप एक महीना तक करते हो तो मेरी मानो पुराना से पुराना kabz की समस्या दूर हो जाएगा। फिर भी आपके मन में अगर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि kabz की समस्या से परेशान वाले लोग आप सभी का भला हो। मैंने काम की बात बता दिया, तो चलता हूँ और मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।